शिंदेज एजुकेशन गैलिरी ए लीडिंग नेम इन कोचिंग क्लासेस अनॉंस्मेंट कने जा रहे है एडमिशन दोहजार तेज की जाने माने आईटी गाइडिन्स पॉइंट यानी शिंदेज एजुकेशन गैलिरी के कोर्सेस में शामिल है इट स्टेंडर से लेकर टैन स्टेंडर तक का फांडिशन कोर्स साथी ग्यारवी और बारवी बोर्ट के साथ साथ जे डबली मेंस एन अडवांस नीट यूजी ए और एमच्टी सी एटीज से कोर्सेस शहर के इंदिरा गांती मेडिकल अस्पताल मेयों के वाड करमांग 34 में मंगलवार दोपैर को आग लग गई जिसे वाड में कुछ देर के लिए हड़कम मचा रहा कटना की जानकारी मिलते ही अस्पताल प्रशासन के अधिकारी तुरंत मौके पर पहुचे और आग पर काबू पालिया गया कनिमत रही कि इस हाथसे में कोई भी हाता हात नहीं हुआ रेकिन शौर्ट सर्किट की वज़ज़ से आग लगनी की संभाव ना चताई जा रही है मेयों स्पताल प्रशासन के मताबिक हड़ी रोग विभाक के वाड नमबर 34 में डॉक्टरों के लिए अलग कमरा है इस कमरे में शौर्ट सर्किट से आग लग गई वाड में दुआ गुस्ते ही परिजन वहां से भाग खड़े हुए तुरंत मेयों स्पताल के बिजरी सुरक्षा दिकारी और महराश्ट सुरक्षा बलके जवानों के साथ वाड में पहुँचे और अगनीश्मक यंत्र की गैस से आग पर काबू पा लिया गया अब इस करना के बाद अस्पताल में सुरक्षा के प्रतीला परवाही बरतने जाने का खुलासा हो रहा है क्योंकि मेयों स्पताल में आग से बचाफ के लिए जरूरी उपकरन लगाए तो गए है लेकिन नियमित रूप से इनका रखरखाव ना किये जाने की वज़ा से शायद ये उपकरन धूल खाते खाते खराब हो चुके है क्योंकि अगर ये उपकरन ठीक तरह से काम करते तो जिस समय आग लगी उसी समय कमरे में लगे फायर अलराम से घटना की जानकारी एस्पताल प्रशासन को लग जाती ना कि मरीजों और परिजनों के चिल्लाने के बाद NBCN News के लेकलेश भादवाच के साथ अकसान सारी की रिपोर्ट मैस कोचिंग ही नहीं शिंदेज एजुकेशन गैलरी में आपकी सुविधा के लिए उपलब्ध है स्कूलिंग, हॉस्टेल और मैस जैसी सुविधा है भी Only at regionable fees हमारी प्राँच अब अपलब्ध है महल, रेशिमबाग और चापुरुनगर में भी तो करियर का मैदवपूर निने लेने से पहले शिंदेज एजुकेशन गैलरी में एक बाद विसेट जरूर करे जोहां आपको मिलेगी सक्सेस की पूरी गैरेंटी For more details and registration, please contact to Dr. Madhuri Shinde on 888-888-3436-PER